Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. So today I am making a chicken shawarma. So let's get started. यहाँ पे सबसे पहले मैं सॉस प्रिपेयर करूँगी जिसके लिए मैंने यहाँ पे चिली सॉस ली है थ्री टेबल स्पून मेयोनीज़ ली है थ्री टेबल स्पून और यहाँ पे मैंने मा, मायो चॉप सॉस ली है थ्री टेबल स्पून ये मैंने जिन जिन ब्रांड्स की यूज़ किए मैंने आपको दिखा दी है। सबसे पहले हमने एक बाउल में ले, लेना है और उसके अंदर ये सारी सॉसेज ऐड करके इसको मिक्स कर लेना है। सबसे पहले मेयोनीज़ ऐड करेंगे। देन हम इसके अंदर ये मायो चॉप वाली सॉस ऐड करेंगे and then chilli sauce add करेंगे। और इसको हम मिक्स कर लेंगे। ये हमारी सॉस बन के तैयार हो गई है। सेकंड स्टेप में मैंने ये चिकन लिया है, इसको मैंने ओवरनाइट के लिए मैरिनेट कर दिया था। चिकन की मैरिनेशन के लिए जो मैंने स्पाइसेस इस्तेमाल किए हैं, ये साइड पे मैंने मेंशन कर दी हैं। अब जो है मैंने इसको आपने ओवरनाइट अगर करके रखेंगे तो फिर ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट आएगा। अब यहाँ पे मैंने इसको ओपन कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है जिसके अंदर मैंने four table spoon oil add कर रही हूँ। अब यहाँ पे मैं इसके अंदर ऐड करूँगी चिकन मैरिनेट किया हुआ। अब चिकन को हमने कुक करना है फिफ्टीन मिनट्स के लिए, जब तक ये ड्राई हो जाए। हाई फ्लेम पे हमने इसको कुक करना है। चिकन हमारा रेडी हो चुका है। अब जो इसका इसको हमने इस तरह जो है इसके पीसेस पीसेस कर देने हैं। थर्ड स्टेप में हमने क्या करना है, यहाँ पे मेरे पास पीटा ब्रेड है, इसको जो है हमने जो है स्टोव पे थोड़ी देर जो है कुक करना है। इस तरह हम लोग पीटा ब्रेड रखेंगे और इसको हमने दोनों साइड से जो है वो ब्राउन करना है। पहले एक साइड ब्राउन हो गई, इसको स्प्लिट किया एंड then दूसरी साइड से। अब जो हमारा फोर्थ स्टेप है, यहाँ पे मैंने शौरमे की जितनी भी चीज़ें हैं वो मैंने रख दी हैं, मेंशन यहाँ पे कर दी हैं। अब यहाँ पे मैंने लिया है सबसे पहले लेक्टोस, कैबेज, क्यूकम्बर और ये जो हमने सॉस बनाई थी वो। अब यहाँ पे मैं पीटा ब्रेड रखूँगी बटर पेपर के ऊपर। सबसे पहले मैं इसके ऊपर सॉस लगाऊँगी। सॉस आप लोग अपनी मर्ज़ी से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर कैबेज रखूँगी। ये भी आप लोग अपनी मर्ज़ी से ज़्यादा कम कर सकते हैं। सारे वेजिटेबल्स इस तरह ऐड करके ऊपर चिकन रखेंगे और फिर इसको हम फोल्ड कर देंगे। इस तरह से आपने सारे वेजिटेबल और चिकन ऐड करना है।
अब इसको आप फोल्ड इस तरह करना है लाइक दिस अगर आप बटर पेपर यूज़ करेंगे तो अच्छी तरीके से फोल्ड होगा। यहाँ पे देखें हमारे शौरमे बन के तैयार हो चुके हैं। Hope you guys like my video. Please subscribe to my YouTube channel. Also click the bell icon button. Allah Hafiz.